हेलो गाइस फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कौन-कौन सी प्रोफाइल्स आपको बिग फोर्स में या टॉप फर्म्स में ऑफर होती हैं, कौन सी नीश प्रोफाइल्स और कौन सी ऐसी कोर ट्रेडिशनल प्रोफाइल्स हैं जो आपको ऑफर होती हैं और जिनमें आप अपना करियर बना सकते हैं, और साथ ही साथ आपके स्टार्टिंग पैकेजेस यहाँ पे क्या रहने वाले हैं। आज की वीडियो में हम यही डिस्कस करने वाले हैं। आज अभी शुरू करते हैं। सो नंबर वन गाइस, हमारी जो बिग फर्म्स में कोर प्रोफाइल्स है, हमारी फेवरेट प्रोफाइल जो हमको बचपन से पता है, सबसे पहले उन्हीं को डिस्कस कर लेते हैं। Number one auditing and assurance, यानी कि आपकी स्टैट्यूटरी ऑडिट की प्रोफाइल जो है वो यहाँ पे कहलाती है ऑडिटिंग एंड एश्योरेंस की, राइट। ये है आपकी ऑडिटिंग एंड एश्योरेंस की profile which is offered by all the top firms by the name of auditing and assurance, जिसमें आपका स्टैट्यूटरी ऑडिट का काम कराया जाता है। नंबर टू आपकी रिस्क एडवाइजरी की प्रोफाइल, जिसको हम प्यार से Internal Audit भी बोलते हैं, ये भी आपको कोर प्रोफाइल्स में क्लासिफाई होती है और टॉप फर्म्स में ऑफर करी जाती है। इसके बाद आ जाती है हमारी डीटी की प्रोफाइल, जिसका नाम होता है कॉर्पोरेट एंड इंटरनेशनल टैक्स, जहां पे आपका डायरेक्ट टैक्स रिलेटेड वर्क होता है, कॉर्पोरेट टैक्सेशन रिलेटेड वर्क आप करते हैं, चाहे एडवाइजरी, लिटिगेशन, कंप्लायंसेस, और साथ ही साथ आपको इंटरनेशनल टैक्स का यहाँ पे आपको काम करने का एक्सपोजर मिलेगा। नंबर फोर प्रोफाइल आपकी इनडायरेक्ट टैक्स की होती है, जहां पे आपका जीएसटी एंड कस्टम्स का काम होता है, goods and services tax and custom related laws, again compliances, advisory and litigation वाला काम। नंबर फोर हमारी ये प्रोफाइल है, which is again a core traditional profile which is offered by all the top firms. And lastly guys, एक हमारी आईएफआरएस और इंड एएस की भी एडवाइजरी प्रोफाइल होती है, जहां पे आप रिपोर्टिंग रिलेटेड काम करते हैं क्लाइंट्स के लिए और उनके आईएफआरएस रिलेटेड क्वेश्चंस का आंसर करते हैं, इंड एएस रिलेटेड क्वेरीज का आंसर करते हैं और उनकी फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में आप हेल्प करते हैं। ये हमारी कुछ कोर प्रोफाइल्स हैं जो कि बिग फर्म्स में ऑफर करी जाती हैं ट्रेडिशनली, राइट। अब बात करते हैं गाइस नीश प्रोफाइल्स की, जो आजकल काफी पॉपुलर हो गई हैं। पिछले कुछ ही सालों से ये प्रोफाइल्स ऑफर होनी शुरू हुई हैं और यहाँ पे आपको बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज मिलने वाली है। नंबर वन प्रोफाइल की बात करें फॉर ट्रांसफर प्राइसिंग, ये भी हमको पता है फॉर टीपी की प्रोफाइल जो पहले डायरेक्ट टैक्सेशन का पार्ट होती थी, तो इसकी अलग ही डिपार्टमेंट बना दिया गया है, इसकी अलग ही प्रोफाइल बना दी गई है by all the top firm, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारा काम आता है आपका और यहाँ पे आपको आर्म्स लेंथ प्राइस मोस्टली निकालना होता है जब भी आपकी क्रॉस बॉर्डर ट्रांजैक्शंस होती हैं। तो टीपी की प्रोफाइल आपकी नीश प्रोफाइल है डायरेक्ट टैक्सेशन की, जो कि बहुत इंटरेस्टिंग है।
राइट। नंबर टू गाइज, आपकी फॉरेंसिक ऑडिट की प्रोफाइल, जो कि पहले Internal Audit का पार्ट होती थी, फॉरेंसिक ऑडिट का डिपार्टमेंट अलग कर दिया गया है क्योंकि इसके स्टैंडर्ड्स भी अलग हैं, ये फील्ड भी बहुत ही नीश फील्ड है और इसमें बहुत स्कोप है, बिकॉज आजकल जो आपके फाइनेंशियल फ्रॉड्स हो रहे हैं उन सब में आपका फॉरेंसिक ऑडिट मैंडेटरी हो गया है, which is implemented by the top banks also, और बहुत सारी एजेंसी से ये असाइनमेंट आपके पास आता है। तो फॉरेंसिक ऑडिट की भी फील्ड आपकी नीश फील्ड में आएगी और ये बहुत अच्छा डिपार्टमेंट है, बहुत अच्छी करियर प्रोफाइल है जहां पे आप जा सकते हैं। Number three guys, management consulting. Sir management consulting, yes, management consulting भी बिग फोर्स में ऑफर होती है। आपने शायद ईवाई पार्थेरॉन का नाम सुना हो, deloitte के कंसल्टिंग ग्रुप का नाम सुना हो, deloitte यूएसआई का जो ग्लोबल आर्म है वहां पे बहुत अच्छी कंसल्टिंग प्रैक्टिस है। तो बिग फोर में आपके टीयर टू कंसल्टिंग फर्म से कहलाती हैं और यहाँ पे आपका मैनेजमेंट कंसल्टिंग की प्रोफाइल भी आपको ऑफर करी जाती है, जहां से आप अपना करियर शुरू कर सकते हैं और लेटर ऑन एमबीबी की तरफ आप जा सकते हैं, McKinsey, Bain and BCG, which are considered the big three of the management consulting, right. तो मैनेजमेंट कंसल्टिंग की प्रोफाइल भी आपकी नीश प्रोफाइल है जो कि ऑफर होती है बिग फोर्स में। नंबर फोर गाइस, यहां से आपकी फाइनेंस की फील्ड शुरू हो जाती है, फाइनेंशियल ड्यू डिलिजेंस की प्रोफाइल, जहां पे कोई भी अगर कोई डील होती है मार्केट में, there is a buyer and there is a seller, तो हमेशा बायर पहले अपना ड्यू डिलिजेंस करवाएगा कोई भी बिजनेस खरीदने से पहले, और वहां पे आपका फाइनेंशियल ड्यू डिलिजेंस का काम रहेगा कि कंपनी में जो एसेट्स हैं, लायबिलिटीज हैं, इनकम एक्सपेंसेस, इसको डिटेल में चेक करके बताओ कि ट्रू पिक्चर डिपिक्ट हो रही है, कोई यहाँ पे दिक्कत तो नहीं है, जो रेशियो एनालिसिस वगैरह कंपनी ने करके दिया है उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। ऑल द फाइनेंशियल फिगर्स का वहां पे ड्यू डिलिजेंस होगा फ्रॉम द वैल्यूएशन पर्सपेक्टिव, ताकि डील अच्छी तरह हो पाए, एक फेयर वैल्यूएशन निकल पाए वाइल एनी डील, राइट। तो ये आपकी एफडीडी की प्रोफाइल है। एफडीडी के बाद आपकी अगली आती है niche profile which is valuations and mergers and acquisitions. ये भी आपकी डील्स की ही प्रोफाइल है। जब भी कोई कंपनी एक्वायर हो रही होती है या फिर कोई भी मर्जर हो रहा होता है तो वहां पे वैल्यूएशन जरूर से होती है, और this is a finance profile जहां पे आप कोर नंबर्स पे काम करने वाले हैं, वैल्यूएशंस निकालने वाले हैं, कंपनी की बायर और सेलर को मिलवाने वाले हैं, और prospective clients, prospective sellers, prospective buyers को आप सर्च करने वाले हैं। रिसर्च ओरिएंटेड काम भी रहेगा, वैल्यूएशन रिलेटेड काम भी रहेगा, और ये बहुत ही अमेजिंग प्रोफाइल आपकी डील्स की होने वाली है। This is again a finance profile, right. अगर आप कोर इन्वेस्टमेंट बैंकिंग रिलेटेड काम में जाना चाहते हैं फ्यूचर में, या फिर आप वेंचर कैपिटलिस्ट या प्राइवेट इक्विटी में जाना चाहते हैं, तो जरूर से आप ये फाइनेंस वाली प्रोफाइल से अपना करियर शुरू कर सकते हैं, राइट। तो वैल्यूएशंस के बाद बात करते हैं एमएनए टैक्स। जब भी कोई मर्जर होता है तो वहां पे टैक्स इंप्लीकेशंस क्या होने वाले हैं, वो एमएनए की टैक्स वाली प्रोफाइल में आप डील करेंगे। तो एमएनए टैक्स की फील्ड में अगर आप जाएंगे तो DT related compliances and advisory आप करेंगे फॉर मर्जर्स एंड एक्विजिशन, जहां पे भी कोई डील हो रही होगी वहां पे टैक्स इंप्लीकेशंस क्या होने वाले हैं, ये आप एम एंड ए टैक्स में देखने वाले हैं, राइट। इसके बाद बात करते हैं guys CFO advisory and FP&A, ये भी एक उभरती हुई फील्ड है, यानी कि आपकी फाइनेंशियल प्लानिंग एंड एनालिसिस, आप फोरकास्टिंग करेंगे नंबर्स की, बजट्स वगैरह बनाएंगे क्लाइंट के और उनकी हेल्प करेंगे आप प्रॉब्लम सॉल्विंग में, नंबर्स को एनालाइज करके डिसीजन मेकिंग में। ये काम आप करने वाले हैं as a consultant staying in one of the big fours और in the top firms and working for the clients. Yes, ये क्लाइंट्स के लिए आप फाइनेंशियल प्लानिंग एंड एनालिसिस करने वाले हैं, सीएफओ एडवाइजरी करने वाले हैं। ये भी फाइनेंस की प्रोफाइल है और बहुत ही बढ़िया प्रोफाइल है। तो ये आपकी फाइनेंस की प्रोफाइल है, ये आपकी फाइनेंस की प्रोफाइल है, ये आपकी फाइनेंस की प्रोफाइल है। अगर आप कोर फाइनेंस में जाना चाहते हैं फ्यूचर में तो इन प्रोफाइल से अपना करियर शुरू कर सकते हैं, राइट। तो ये सारी आपकी नीश प्रोफाइल्स हैं गाइस जो बिग फोर्स में और टॉप फर्म्स में ऑफर होती है। कोर प्रोफाइल्स की भी हमने बात कर ली, नीश प्रोफाइल्स की भी हमने बात कर ली। अब सर एक चीज बता दो सर, पैकेजेस कितने होने वाले हैं? यहाँ पे आपके 9 से 10 लाख का स्टार्टिंग पैकेज होगा और यहाँ पे आपका 11 से 13 लाख का स्टार्टिंग पैकेज होगा। यस, नीश प्रोफाइल्स में आपको पैकेजेस भी ज्यादा मिलने वाले हैं as compare to the core profiles. एक चीज और है सर, ये कोर प्रोफाइल्स आपको बिग फोर्स के और टॉप फर्म्स के ग्लोबल आर्म्स में भी मिलेंगी, जैसे कि deloitte USI, kpmg KGS, pwc FDC, EY GDS, और वहां पे भी पैकेज आपके थोड़े से ज्यादा रहेंगे, 10 से 12 लाख के आपके पैकेज हो सकते हैं। लेकिन स्टिल आई वुड रिकमेंड कि at the starting stage of your career you should start your career from the core business facing, client facing profile which are offered by the Indian arms only. Back end वाला काम आपको मिलेगा ग्लोबल प्रोफाइल्स में, इसलिए आई वुड रिकमेंड कि ग्लोबल प्रोफाइल्स में मत जाइए। Initially at the starting stage of your career start a profile from the front end work from the Indian arms, right. तो ये भी बात हमने कर ली कि पैकेज कितना रहने वाला है, कोर प्रोफाइल्स कौन सी है, नीश प्रोफाइल्स कौन सी है, ये सारी चीजें हमने यहाँ पे डिस्कस कर ली हैं। और गाइस आप सबके इंटरव्यूज चल रहे होंगे और बहुत ही बढ़िया तरीके से आप परफॉर्म कर रहे हैं इंटरव्यूज में। कहीं पे भी आपको हेल्प चाहिए टेक्निकल साइड पे, इंटरव्यू साइड पे, do ping me, do comment in the comment section. जो भी आप दिक्कतें फेस कर रहे हैं जरूर से बताइए। और अगर आपको ट्रेनिंग चाहिए, प्रैक्टिकल ट्रेनिंग चाहिए, प्रैक्टिकल नॉलेज चाहिए, then definitely you can enroll for our master classes on thinkingbridge dot in. Right guys, thank you very much for watching this video. अगर आप यहाँ तक पहुंच गए तो प्लीज लाइक कर दीजिए वीडियो को, सब्सक्राइब भी कर लीजिए चैनल को। I will see you in the next one. Thank you.